Episode 5 की शुरुआत में दिखाया जाता है, सन खाना खा रहा होता है और नाई उसके सामने बैठा हुआ होता है। सन तो ऐसे खा रहा है जैसे कितने जन्मों से भूखा है। नाई कहता है, इतने जल्दी जल्दी मत खाओ, गले में अटक जाएगा। सन कहता है, मैं भूख से मर रहा हूँ, तुम्हारा फ्रेंड कितना निर्दयी है। नाई कहता है, पहले थोड़ा पानी पियो, उसने जरूर तुम्हें टीस किया होगा। सान कहता है, मुझे कोई आइडिया नहीं है, मेरे साथ पहले किसी ने भी ऐसा नहीं किया। अगर मैं यहाँ से बच सकूँ तो मैं उसे मुश्किल में डाल दूंगा। वेट एंड सी। नाई कहता है, तो क्या अब तुम यहाँ से भागना चाहते हो? और ये सीन यहीं पे कट हो जाती है। फिर ताई को एक ब्रिज के ऊपर दिखाया जाता है। वहाँ पे मेक आता है। मेक पूछता है, तुम यहाँ भाग आए, तुम कुछ दिनों से कहाँ पे हो? ताई कोई जवाब नहीं देता तो मेक फिर से पूछता है, क्या हुआ, क्या तुम्हें पैसा वापस नहीं मिला, इसलिए तुम बॉस से मिलने नहीं गए? ताई हाँ कहता है। मेक कहता है, क्या क्या मैंने कुछ गलत सुना, तुम्हें पैसा वापस नहीं मिला, क्या ये सही है? तुमने कहा था कि तुम नंबर वन ऋण कलेक्टर बनोगे, ये पैकेट कैसा है, क्या मेरे लिए कोई सीक्रेट है? फिर देखता है पैकेट में बहुत सारे पैसे हैं। मेक कहता है, किसका है ये? ताई कहता है, कर्जदार का। मेक कहता है, कौन सा कर्जदार, मुझे तुम्हारे सारे कर्जदार से पहले ही पैसे मिल गए हैं, अगर कोई बचा है तो वो शायद मैंकॉन का डैड है। फिर कुछ सोच के पूछता है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? ताई पूछता है, अगर तुम्हें किसी इंसान के जीवन को जज करने का मौका मिले तो क्या तुम अपनी भावनाओं से या अपने कर्तव्य से चुनोगे? फिर कहता है, मैं सिर्फ सोच रहा हूँ रिलेशनशिप किससे बनता है, अच्छी यादें बहुत छोटी होती है। मैं कहता है, तुम्हारा मतलब है? ताई कहता है, हाँ। फिर उन सब मोमेंट्स को दिखाया जाता है जब आशिंग और मैंकॉन साथ में थे और ताई उन दोनों को देख रहा था। मेक कहता है, ताई रिश्ते सिर्फ वक्त से नहीं बनते, अच्छे फीलिंग से भी बनते हैं। लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आया कि ताई किसको पसंद करता है, आशिंग को या मैंकॉन को, शायद बाद में क्लियर होगा। फिर सीन चेंज होता है और वो सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एपिसोड फोर एंड हुआ था। आर्थिद और निमो आर्थिद आइलैंड में पहुँचते हैं। वहाँ पे ताले, नाई और वो स्टाफ आता है। ताले कहता है, क्या तुम दोनों ठीक हो? निमो कहता है, I am so sorry, ये सब मेरी वजह से हुआ। ताले कहता है, ज्यादा मत सोचो। फिर आर्थिद से कहता है, मैं काम पे वापस जाता हूँ, बहुत सारे कस्टमर्स हैं। आर्थिद पहले कहता है ओके, फिर पूछता है उस लड़की का क्या हुआ? ताले कहता है, मैं तो उसे भूल ही गया था। फिर नाई उसे जाने के लिए इशारा करता है और वो सब लोग उसी डायरेक्शन में जाते हैं। फिर दिखाया जाता है सन उसी रूम में सो रहा होता है। आर्थिद आके उसके मुंह में पानी डाल देता है। सन उठता है और पूछता है, ये क्या है?
आर्थित कहता है, उठो और काम पे चलो। सन देखता है कि वो उसी रूम में है। वो सोचता है, मैं यहाँ क्यों हूँ? फिर उसे याद आता है कि वो नाई के साथ बात करते हुए खाना खा रहा था। वो नाई से पूछता है, क्या तुम मुझे यहाँ से भागने में हेल्प कर सकते हो? नाई कहता है, जरूर, ये छोटी सी बात है। सान कहता है, चलो। तो नाई उसे रोक देता है और कहता है, पहले खा लो, जल्दी क्या है, आर्थित अभी नहीं आएगा। सान कहता है, लेकिन मैं अभी वापस जाना चाहता हूँ। नाई कहता है, पहले खा लो। और सन खाते खाते ही सो जाता है। शायद खाने में नींद की दवाई मिलाई हुई थी। कहानी प्रेजेंट में आती है। सान कहता है, मैं इतना बुद्धू क्यों हूँ? आर्थित कहता है, क्या तुम्हें सच में लगा कि मेरा फ्रेंड तुम्हें हेल्प करेगा? सान कहता है, तुम लोग ठग हो। आर्थित कहता है, ये बोलने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? एक्चुअल में कौन ठग है? सान कहता है, मुझे जाने दो, अगर नहीं दिया तो मैं पुलिस को कॉल करूंगा और तुम्हें अरेस्ट करवाऊंगा। आर्थित उसका हाथ पकड़ के हाथ में हथकड़ी पहना देता है और हथकड़ी की एक पार्ट खुद के हाथ में भी पहन लेता है। आर्थित कहता है, मुझे देखने दो, क्या तुम अभी भी भागने के काबिल हो? फिर उसे कपड़े देता है पहनने के लिए और कहता है, अपने कपड़े चेंज कर लो। सान कहता है, कपड़े चेंज कर लो क्यों? आर्थित कहता है, काम के लिए। सान कहता है, मैं अपने कपड़े कैसे चेंज करूंगा? ऐसे, पहले इसे खोलो। आर्थित हथकड़ी को खोल देता है। फिर सान चेंज करके आता है। आर्थित कहता है, अच्छे लग रहे हो। सान कहता है, मुझे भी यही लगता है। आर्थित कहता है, काम के लिए अच्छे लग रहे हो। सान कहता है, काम? कौन सा काम? अगर तुम काम करना चाहते हो तो अकेले करो, मैं नहीं भागूंगा। आर्थित कहता है, तुम अभी भी अपनी स्थिति नहीं जानते हो, कर्जदार के रूप में कर्जा चुकाने के लिए तुम्हें काम करना होगा। फिर आर्थित सन को बीच में ले जाता है। फिर एक पर्सन के पास जाके कहता है, एक नए स्टाफ को लाया हूँ तुम्हारे काम में हेल्प करने के लिए। फिर सन से कहता है, बैठो यहाँ पे। सन तो उसकी बात पे भाव नहीं देता, तो आर्थित जोर से कहता है। फिर सन बैठ जाता है। फिर आर्थित उस पर्सन से दूसरी जगह पे जाके काम करने के लिए कहता है, तो वो पर्सन चला जाता है। आर्थित सन से कहता है, देखो इधर। फिर एक कोकोनट लेके उसे सिखाता है कि एक अच्छे कोकोनट को कैसे चूज किया जाता है। सान कहता है, क्या मुझे ये करना होगा? आर्थित कहता है, मैंने तुमसे पहले ही बोला था वापस चले जाने के लिए, लेकिन तुम जिद्दी हो। और दिखाया जाता है आर्थित ने कितनी बार सन से कहा था बैंकॉक वापस चले जाने के लिए। फिर अपनी हाथ से हथकड़ी को खोल देता है और सन से कहता है, ये करो, और आर्थित वहाँ से चला जाता है। सन कहता है, मुझे तुम्हारे चेहरे से नफरत है। फिर वो कोकोनट को सेपरेट करने लगता है। सारे अच्छे और बुरे कोकोनट को सेपरेट करने के बाद वहाँ पे आर्थित आता है। सान कहता है, मुझे प्यास लगी है, मुझे थोड़ा पानी दो, मैंने सब काम कर दिया है। आर्थित एक कुल्हाड़ी निकालता है और एक कोकोनट को काट के सन को देता है उसका पानी पीने के लिए। सन उसका पानी पी के कहता है, ये डिलीशियस है, बैंकॉक के नारियल पानी से ये ज्यादा फ्रेश लग रहा है।
आर्थित कहता है, जरूर, क्योंकि ये इसका जगह है, ये किसी भी हालत में बेहतर होगा। सान कहता है, तुम किसके बारे में बोल रहे हो? आर्थित कहता है, तुम्हारा यहाँ हो गया, हमें जाना होगा। सान कहता है, क्या? कहाँ पे? मैंने अभी अभी इसे खत्म किया, मुझे थोड़ा रेस्ट लेने दो, मेरी अभी बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है। आर्थित फिर से हैंडकैप से खुद का हाथ लॉक कर लेता है और कहता है, उठो, और दोनों चले जाते हैं। फिर आर्थित कहता है, क्या तुम अभी भी भागोगे? वैसे भी तुम मुझसे नहीं भाग सकते। सान कहता है, प्लीज मुझे जाने दो, मैं तुम्हें पैसे वापस कर दूंगा। आर्थित कहता है, तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें विश्वास करूंगा? सान कहता है, मेरा विश्वास करो, मेरा डैड मेरी मदद करने के लिए आएंगे, और बैठ जाता है। आर्थित कहता है, उठो, मैंने देखा कि तुम पहले दिखावा करते थे, अब तुम पपी की तरह क्यों हो? सान कहता है, तुम मुझे बस दोष ही दे सकते हो, लेकिन प्लीज मुझे जाने दो, और मुझे यहाँ पे कितने दिन रहना होगा? आर्थित कहता है, जब तक तुम्हारा डैड आके कर्जा चुका नहीं देता। सान कहता है, अगर वो नहीं आए तो? आर्थित कहता है, तुम्हें यहाँ पे रहना होगा जब तक तुम काम करके पूरा कर्जा चुका नहीं देते। सान कहता है, क्या तुम पागल हो? तो क्या मुझे अपनी पूरी जिंदगी यहाँ पे रहना होगा? हाँ। फिर आर्थित सन को स्कूटी पे चढ़ने के लिए कहता है, क्योंकि दोनों का हाथ हथकड़ी से लॉक है। आर्थित सन का हाथ उसके गले में से देता है, फिर सन को लेके कहीं पे जाता है। फिर दिखाया जाता है ताई बॉस के पास आया है। बॉस कहता है, तुम्हें गए हुए लंबा समय हो गया, लेकिन अच्छा हुआ कि तुम पैसे वापस ले आए, मैं तुम्हें बाहर निकालने जा रहा हूँ। ताई कहता है, मैं माफी चाहता हूँ, मैंने सिर्फ। बॉस मैंकॉन से कहता है, मैंकॉन तुम अपने सब सामान को पैक कर लो और घर जाओ, मुझे अपने पैसे मिल गए हैं। आशिन कहता है, लेकिन। उसका डैड कहता है, क्या? उसके फादर ने पैसे चुका दिया है, वो अभी भी यहाँ क्यों रहेगा? मैंकॉन कहता है, बॉस क्या मैं यहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई कर सकता हूँ? बॉस कहता है, ऋण कलेक्ट का जॉब नहीं, यहाँ पे फुल है। मैंकॉन कहता है, नहीं, मेरा मतलब है मैं बॉक्सर बनना चाहता हूँ। बॉस कहता है, तुम जानते थे ना कि ये असली बॉक्सिंग कैंप नहीं है, मैं इसे स्वीकार नहीं कर सकता। फिर आशिंग से कहता है, तुम भी जानते थे ना कि मैंने ये बॉक्सिंग कैंप क्यों खोला है? क्योंकि मैं अपनी असली बिजनेस को छुपाना चाहता हूँ, ये सिर्फ सेटअप है। आशिंग कहता है, डैड मैं बॉक्सिंग करना चाहता हूँ, मैं एक बॉक्सिंग कॉम्पिटिटर चाहता हूँ। बॉस कहता है, एक कॉम्पिटिटर, और उसे थप्पड़ मारता है और कहता है, मैंने तुम्हें बहुत बार कहा था, तुम ये जानते हो, ये स्टेज तुम चाहते थे, मैंने इसे तुम्हारे लिए बना दिया। तुम यहाँ पे जो कुछ भी करते हो वो तुम्हारे ऊपर है, लेकिन याद रखना यहाँ पे कोई कंपटीशन नहीं होगा। आशिन कहता है, मुझे ये सब नहीं समझ में आता। बॉस कहता है, तुम पहले से ही जानते हो कि मेरा काम कितना जोखिम भरा है। अगर पुलिस को ये पता चला और वो यहाँ पे आए तो हम सब मरेंगे।
आशिंग कहता है, बिल्कुल, अनौपचारिक ऋण इलीगल है, लेकिन बॉक्सिंग कैंप लीगल है। बॉस कहता है, अपना मुंह बंद करो। आशिंग कहता है, आप मुझे कभी नहीं समझते। मैं एक बॉक्सिंग कंपटीशन चाहता हूँ, मैं एक दोस्त चाहता हूँ जो मुझे समझे, लेकिन आप कभी भी मुझे समझने की कोशिश नहीं करते। आपका सब कुछ सिर्फ पैसा है। आप हमेशा सोचते हैं पैसा मुझसे बेहतर है। मैं आपसे नफरत करता हूँ। बॉस मैंकॉन से कहता है, मैंकॉन अभी अपना सामान बांधो और जाओ यहाँ से। और वो वहाँ से चले जाते हैं। आशिंग और मैंकॉन एक दूसरे को देखते हैं। फिर दिखाया जाता है आर्थित सन को कहीं पे ले जा रहा होता है और सन स्कूटी में ही आर्थित के कंधे पे सर रख के सो गया होता है। ये सीन बहुत क्यूट है। आर्थित उसे एक दूसरे बीच पे लाया हुआ होता है। सन कहता है, तुम मुझे यहाँ पे क्यों लाए हो? मैं पहले से ही थक गया हूँ और मुझे नींद आ रहा है। मैंने पूरा दिन काम किया और एक भी ब्रेक नहीं लिया। आर्थित कहता है, तुम टायर्ड हो? सन कहता है, हाँ मैं टायर्ड हूँ, क्या सवाल है? आर्थित कहता है, क्या तुम्हें नहीं लगता कि मैं थका नहीं हूँ? सन कहता है, तुम्हारे पास दूसरों को उधार देने के लिए टेन मिलियन बाट है, तुम बिना काम किए रह सकते हो। आर्थित कहता है, तुम ऐसा सोच रहे हो, कुछ लोगों को पैसे कमाने में मुश्किल होती है। वे चाहते हैं कि उनके परिवार खुश रहे, लेकिन आखिर में उन्हें एक बेस्ट फ्रेंड के झूठ के कारण मरना पड़ा। अंत में उनके पास कुछ भी नहीं बचा, जिंदगी भी नहीं। सान कहता है, तुम किस बारे में बोल रहे हो, मुझे समझ नहीं आया। आर्थित कहता है, मैंने जो कहा वो एक दिन तुम्हें समझ आ जाएगा। सान कहता है, क्या हम अभी वापस जाएंगे? बस आए और सूर्यास्त देखने का वेट कर रहे हैं। आर्थित अपने हाथ से हथकड़ी को खोल देता है। फिर दिखाया जाता है सन भाग रहा होता है। वो जाके एक पेड़ के पीछे छुप जाता है। वो सोच रहा है कि आर्थित उसे नहीं देख पा रहा है, लेकिन आर्थित उसे देख पा रहा है। आर्थित उसे देख के कहता है, तुम्हें लगता है कि तुम मुझसे भाग सकते हो बिग बॉय? फिर उसके पास जाके कहता है, तुम क्या कर रहे हो? सन बेचारा क्या करेगा? वो कहता है, अचानक से मेरे पेट में दर्द हो रहा है। आर्थित कहता है, तो तुम यहाँ पे क्यों हो? सान कहता है, मैं टॉयलेट ढूंढ रहा हूँ, मैं इस जगह को नहीं जानता, तो मैं यहाँ पे आ गया। आर्थित कहता है, तुम पागल हो, वापस चलो। सान कहता है, क्या मैं बैंकॉक वापस जा सकता हूँ? आर्थित कहता है, मेरा मतलब है उस घर में वापस चलो। सान कहता है, पहले मुझे आजाद करो। आर्थित कहता है, पहले मुझसे अच्छे से कहो। सान कहता है, प्लीज मुझे आजाद करो, मैंने पूरा दिन काम किया। आर्थित उसके हाथ से भी हथकड़ी को खोल देता है और कहता है, अब खुश? फिर उसे लेके चला जाता है। फिर वो दोनों घर के सामने पहुंचते हैं। सान कहता है, क्या तुम यहाँ पे सोओगे? आर्थित कहता है, हाँ, क्यों? सान कहता है, लेकिन ये मेरा घर है। आर्थित कहता है, ये मेरा घर है। सान कहता है, हाँ, लेकिन मेरा मतलब है ये मेरा प्राइवेट जगह है, मेरा प्राइवेट टाइम है। आर्थित कहता है, लेकिन तुम मेरे कर्जदार हो, तुम्हें ये शब्द पसंद है, है ना? सान कहता है, ये बहुत ज्यादा हो रहा है, मेरा डैड कर्जदार है, मैं नहीं।
Arthid कहता है, क्या तुम खुद से अंदर जाओगे या मैं तुम्हें कैरी करूँ? सन कहता है, तुम जंगली हो, बहुत ज्यादा जंगली हो, और अंदर जाने लगता है। आर्थित कहता है, कहाँ जा रहे हो, मेरे लिए रुको, चलो सोने चलते हैं। फिर दोनों अंदर चले जाते हैं। फिर आशिंग को अपने रूम में दिखाया जाता है। मैंकॉन उसे गुड बाय कहने के लिए आता है। वो आशिंग के पास जाके बैठता है और कहता है, मैं जा रहा हूँ। आशिंग उसके हाथ पे हाथ रखता है और कहता है, बहुत रात हो गई है, तुम कल चले जाना। मैंकॉन कहता है, मेरा अभी जाना बेहतर होगा, अगर तुम्हारे डैड ने मुझे देखा तो वो फिर से गुस्सा हो जाएंगे। आशिंग कहता है, और कंपटीशन का क्या? मैंकॉन थोड़ा चुप रहने के बाद कहता है, नहीं, तुम्हें अपने डैड की बात सुनना चाहिए, मैं अशांति फैलाने वाला नहीं बनना चाहता। आशिंग कहता है, क्या तुम ऐसा करोगे? फाइन, मेरे साथ चलो। और आशिंग मैंकॉन को बॉक्सिंग रिंग पे ले जाता है। मैंकॉन कहता है, तुम क्या कर रहे हो? आशिंग उसे बॉक्सिंग ग्लव्स देता है पहनने के लिए। मैंकॉन कहता है, तुम ये क्यों कर रहे हो? आशिंग कहता है, तुम्हें अभी मेरे साथ कम्पीट करना होगा। तुमने मुझसे कहा था अगर तुम जीतोगे तो तुम मुझसे कुछ भी करवा सकते हो, लेकिन पहले तुम्हें मेरे साथ कम्पीट करना होगा। मैंकॉन कहता है, प्लीज ऐसा मत करो। आशिंग कहता है, लेकिन अगर मैं जीता तो मैं तुमसे कुछ भी करवा सकता हूँ और तुम्हें मुझे जीतना होगा। और वो मैंकॉन को पंच करने लगता है और कहता है, फाइट करो। मैंकॉन कहता है, मैं नहीं करूँगा। आशिंग कहता है, तुम्हें मुझसे फाइट करना होगा। मैंकॉन कहता है, नहीं, मैं तुम्हारे साथ फाइट नहीं करूँगा। आशिंग कहता है, क्यों? मैं फेयरली जीतना चाहता हूँ, ऐसे नहीं। मैंकॉन कहता है, तुम ऐसा किस लिए कर रहे हो? आशिंग कहता है, तुम्हारे लिए, अगर तुम लड़ोगे मैं तुम्हारे साथ लड़ूंगा। मैंकॉन कहता है, मैं नहीं चाहता कि तुम अपने डैड से बहस करो। आशिंग कहता है, मैं उनसे खुद बात करूंगा, तुम मुझे एक बात बोलो, तुम मुझसे कम्पीट करना चाहते हो या नहीं? मैंकॉन कहता है, हाँ, मैं तुम्हारे साथ फाइट करना चाहता हूँ। फिर दोनों फाइट करने लगते हैं। मैंकॉन कहता है, तुम्हें अपने डैड से डर नहीं लगता? आशिंग कहता है, मुझे लगता है, लेकिन मुझे तुम्हारे बिना और ज्यादा डर लगता है। दोनों रुक जाते हैं। आशिंग कहता है, मेरा मतलब है कोई पार्टनर ना होने का डर लगता है। मैंकॉन कहता है, बस इतना ही? आशिंग कहता है, हाँ। मैंकॉन कहता है, हाँ, अगर मैं तुमसे जीता तो वो करना मत भूलना जो मैंने तुमसे कहा था, ओके? आशिंग कहता है, ओके, तुम भी। फिर दोनों एक दूसरे को हग कर लेते हैं। कितना क्यूट है। और यहीं पे एपिसोड 5 एंड हो जाती है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।